बारिस बाकजी ये उनका नाम है जिनको आप नोयान के नाम से जानते हैं अर्थुगुरूल सीरियल में बारिस बाकजी के बारे में आज हम कुछ जानने के कोश्च करेंगे इनकी पैदाइस 27 माई 1975 को कारामान टर्की में हुई बारिस बाकजी टर्कीस थेटर सिनेमा एंड टीवी सिरीज के एक्टर है ही ग्रेजवेट फ्रॉम कोनिया सेल्जुक उनिवर्शिटी इन्होंने कोनिया सेल्जुक उनिवर्शिटी से ग्रेजवेशन किया कुन्योवेटरी थेटर डिपार्टमेंट आफ्टर वाकिंग इन त्राबजॉन इस्टेट थेटर उसके बाद इन्होंने त्राबजॉन इस्टेट थेटर में भी काम किया He continued his career at Istanbul State Theater और इन्होंने इस्तंबूल State Theater में भी अपना केरियर की स्टार्ट किया He participated resurrection अर्थगुरूल in the second season अर्थगुरूल गाजी जो सीरियल है resurrection अर्थगुरूल या उसको अर्थगुरूल के नाम से जानते हैं पुरा हो दिन्या में जो सीरियल ड्रामा उसमें इन्होंने second season में रोल किया और आपको रोल याद होगा नोयान का रोल नोयान जो अर्थगुरूल जो इसको hero मानते हैं तो नोयान को जो इन्होंने अदा किये थे इसके अलावा यह बहुत अच्छे टर्किस ड्रामा और थेटर में चाहे हुए हैं बहुत सारे सीरियल उन्होंने काम किये मैं तो पीछे जाता हूं 2005 से इन्होंने स्टार्ट किया था अपनी केरियर को गुमुज सीरीज से और उसमें एमीर का रोल अदा किये थे 2077 में उन्होंने किरिक कनातलर सीरियल में काम किये जिसमें वह हलिम करो अदा किये थे 2077 में याराली युरेक एक सीरील सीरीज था उसमें यह वेसल करो अदा किये में याप्रक दुकुमु कु इसमें उन्होंने आली सारपर करो अधा किये और 2011-12 में कुगजुक हान में फेंदी उसमें वो उमर का किरदार अधा किये 2015 में उन्होंने कारा कुतु उसमें वो कतिप गुनाल का कैरेक्टर अधा किये और 2015-16 में दिर्लिष अर्थुगुरूल जिसको अर्थुगुरूल गाजी बोलते हैं जो इसमें सबस्यादा इनको पहचान बनी प्रदुनिया में लोगों ने जानना से लुक किया अब तक कितन दिर्लिष अर्थुगुरूल में यह प्रदुनिया में फेमस हुए इसमें वो बाइच्चू नोयान का रोल आदा किये और 2017 में वो चेंबर एक सीरियल बनाए वोसमें बारिस का रोल आदा किये यह था आपको बारिस बागजी या नोयान के बार में का सकते हैं कुछ जनका बाक्स इस वीडियो के नीचे में है प्लीज कॉमेंट में मुझे कुछ लिखें मेरा होसला बनता है ताके मैं नेक्स वीडियो में आपके लिए कुछ और अच्छा करके लाऊं थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो बाइबाए